हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में। आज हम इम्पोर्टेंटली दो बातें करने वाले हैं। सबसे पहली बात, जैसे कि आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो गया है cgl 2018 pre, तो पहली चीज़ ये रहेगी कि आपका आगे का रास्ता किस तरीके से होना चाहिए, यानी आपकी स्ट्रेटजी आगे के लिए क्या होनी चाहिए। दूसरी चीज़ मैं आपको बैच के बारे में बताऊंगा, ऑनलाइन बैच जो हम निकालने वाले हैं मैथ का cgl 2018 mains के लिए। तो पहले शुरुआत करेंगे स्ट्रेटजी से, यानी आपकी स्ट्रेटजी क्या रहनी चाहिए आपकी इंग्लिश और मैथ को लेकर, ठीक है। तो सबसे पहले इंग्लिश पे आते हैं। देखिए, इंग्लिश एक ऐसा पार्ट है जिसका एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है, आपके सिलेक्शन के अंदर। जैसे कि आप देख सकते हैं 200 नंबर का एग्ज़ाम है, तो मैं मानता हूँ 160 तक नंबर कम से कम होने चाहिए आपके, ठीक है। 160 तक, 160 तक यानी ये इतने नंबर अगर आपके आते हैं तो आप थोड़ा सेफ जोन में आ जाते हैं एग्ज़ाम को लेकर, ठीक है। तो 160 नंबर आपका कम से कम होने चाहिए, जिसके लिए आपको देखिए ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मैं जैसी स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ, आपको सिर्फ और सिर्फ घर पे बैठना है और जो स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ उस पर काम करना है, यानी सेल्फ स्टडी करनी है आपको, ठीक है। अगर आप कहीं से कोचिंग वगैरह भी लेते हैं तो वो देखिए आपकी मर्जी है, पर मेरा मानना ये है कि मैं जैसी स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ आप उसे ज़रूर फॉलो करिए, ठीक है। अगर आप देखते हैं इंग्लिश के अंदर 3 प्रैक्टिस सेट आपको डेली बनाने हैं मेंस के, ठीक है। 3 प्रैक्टिस सेट आप डेली बनाएंगे। उसके बाद इसका एनालिसिस करिए। पढ़ना कुछ नहीं है, देखिए पढ़ना आपको कुछ भी नहीं है, कुछ भी रिवाइज नहीं करना, सब चीज़ें आप जानते हैं। एक चीज़ बहुत ध्यान रखनी है, अब आप मेंस में जा रहे हैं, जब आप मेंस में जा रहे हैं तो ये चीज़ मानी जाएगी कि आप प्री क्लियर कर कर आए हैं, और प्री क्लियर करके आए हैं तो ये भी चीज़ मानी जाएगी कुछ एक बेसिक सी जो चीज़ें होती हैं वो आपको सारी पता है। तो अब जो कमी रह गई है वो केवल रह गई है प्रैक्टिस की, जो मेंस मांगता है। तो एनालिसिस करेंगे इसका, क्या सही हुआ क्या गलत हुआ, वो आप अपने हिसाब से चेक करिए, ठीक है। उसके बाद जो अगली मेन चीज होती है इसके अंदर, देखिए इसके अंदर एक एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट का पार्ट आता है मेंस के अंदर, जिसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मैं मानता हूँ ये 100% रहना चाहिए, ठीक है। अगर एक भी गलत होता है तो दिक्कत वाली बात है, एक भी गलत नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। तो एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट 100% रहना चाहिए। इसके लिए पहले आप रूल पढ़िए किसी भी XYZ से, बुक से, और आप प्रैक्टिस करिए। आगे आता है देखिए, जब आप ये टेस्ट करेंगे, आप कोई भी टेस्ट सीरीज अगर लेते हैं बाजार से, मैं स्पेसिफिक कोई नेम नहीं बताऊंगा, जो आपका मन करे वो टेस्ट सीरीज आप ले सकते हैं, पर लेवल थोड़ा सा अच्छा हो, यानी अच्छे लेवल के लिए तैयारी करना है। जो वन वर्ड, और ईडियम वाला पार्ट है, ठीक है, ये आपने पहले से ही बहुत लर्न कर रखे हैं, पहले से ही आपने बहुत सारी बुकें कर रखी हैं, ठीक है। कोशिश करिए जब भी वन वर्ड और ईडियम पढ़ते हैं तो चारों ऑप्शन की मतलब पता हो, चाहे वो वन वर्ड हो या ईडियम हो, ठीक है। इसके अलावा मेरे फेसबुक पेज पे पीडीएफ अवेलेबल है इसकी, ठीक है, इंग्लिश की वन वर्ड्स की। वो सारे वो हैं जो एक्सेप्शनल हैं, जो आपको इजीली किसी बुक में नहीं मिलेंगे, आप वो भी ले सकते हैं, ठीक है। वो आपको फेसबुक पेज पे मिल जाएगा, मेरे नाम से सर्च करेंगे, ठीक है। उसको आपको स्क्रॉल करके नीचे चेक करना पड़ेगा, इंग्लिश के वन वर्ड के पीडीएफ मिल जाएंगे आपको। ये चीज़ मैंने वन वर्ड और ईडियम यहाँ पर इसलिए भी लिखा है, जब आप ये करेंगे डेली प्रैक्टिस सेट बनाएंगे 3, तो ऐसा जरूर होगा कि नए नए वन वर्ड और नए नए ईडियम्स आपको जरूर मिलेंगे, ठीक है। तो नए नए वन वर्ड और ईडियम जो भी आपको मिलेंगे उसे आप एक सेपरेट नोटबुक में लिखिए, ठीक है, सेपरेट नोटबुक में लिखिए, और जब एग्जाम आने वाला होगा उससे 10 दिन पहले लगातार उसे रिवाइज करिए, ठीक है। जो बेसिक आते हैं आपको वो तो आते ही हैं, करने का तरीका मैंने बताया कि चारों का मीनिंग पता होना चाहिए, चाहे आप ये करें चाहे ये करें। और सेपरेट नोटबुक बनानी है, केवल और केवल उसमें वो लिखने हैं जो अलग हैं। अगर आप कोई टेस्ट करेंगे, अगर उसमें 10 मिलते हैं तो 10 में से आपको 3 या 4 अलग मिलेंगे, ठीक है, और कई बार ये भी नहीं मिलेंगे, तो आपको केवल अलग वाला पार्ट लिखना है इसके अंदर। साथ के साथ अब जैसे आप टेस्ट बनाते हैं पूरा, तो क्लोज टेस्ट, कॉम्प्रिहेंशन और PQRS। कई बच्चों की इसमें दिक्कत रहती है सभी में। PQRS जहाँ आपका लिंकिंग पे बेस रहता है, ठीक है, लिंकिंग से आप PQRS solve कर सकते हैं कई बार, और कई बार ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हैं PQRS वाला पार्ट। ये जितना भी पार्ट है, अगर मैं बोलता हूँ इस पार्ट को अगर मैं छोड़ भी दूँ, छोड़ने का मतलब पेपर में नहीं छोड़ना ना आपको तैयारी में छोड़ना, यानी इस पार्ट को हटा के जो भी पार्ट बचता है आपका, ठीक है, यानी जो पार्ट बचा error, sentence improvement, fill in the blanks, one word, idiom, ठीक है, एक्टिव पैसिव, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ठीक है, और एंटोसाइनो, ठीक है, ये सारा पार्ट हो गया। सेंटेंस इंप्रूवमेंट आ गया, स्पेलिंग आ गई, एरर हो गया, ये सारा पार्ट। इसमें आपकी कम से कम 90 to 95% accuracy होनी मस्ट है, क्योंकि ये वो पार्ट है जो स्कोरिंग है, जहाँ पर बच्चा बहुत आराम से स्कोर खींचता है। एंटोसाइनो एक पार्ट ऐसा है जिसमें मैं कहूँगा अगर कुछ एक गड़बड़ भी होती है तो उसे ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, ज़्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है उसके अंदर, ठीक है। तो उसके अंदर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना, आपको जो बचा हुआ पार्ट है उसे अच्छे से अच्छा करना है। और क्लोज टेस्ट, कॉम्प्रिहेंशन, PQRS की प्रैक्टिस आपको करते ही रहनी है साथ के साथ।
पर ये पार्ट ऐसा है कि अगर आप कई बार इसमें नंबर आपके बहुत अच्छे भी हो सकते हैं, कई बार बिल्कुल जीरो लेवल पे भी चले जाते हैं, ठीक है। तो इसके देख के आपको सीरियस नहीं होना है। मेन बात यह है कि पहले इस पार्ट पे फोकस करिए जो आपके हाथ का है। उसके बाद क्लोज टेस्ट, कॉम्प्रिहेंशन, PQRS पूरा रीडिंग हैबिट पे बेस है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि आपके हिसाब से आ जाता है, कई बार आपके हिसाब से नहीं भी आता। तो इस पार्ट में एक्यूरेसी अगर थोड़ी सी कम भी जा रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसे 90 to 95% बनाइए जो अचीवेबल है, जो किया जा सकता है। जैसे कि मैंने ये कहा, ये अचीवेबल है, ये आप बहुत आराम से कर सकते हैं। तो इंग्लिश की स्ट्रेटेजी ये रहनी चाहिए कि आप डेली 3 सेट बनाइए लगातार, जिस दिन तक एग्जाम होगा आप देखिए इंग्लिश में स्कोर अपने आप बढ़ जाएगा। अब आते हैं मैथ पे। मैथ के अंदर देखिए, कंटेंट के अंदर वेराइटी और डिफिकल्टी लेवल दोनों पे आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। कुछ एक काम आपको कैलकुलेशन के लिए भी करना पड़ेगा, क्योंकि कैलकुलेटिव एग्जाम आते हैं, कई बार कुछ एक क्वेश्चन कैलकुलेटिव आते हैं, जिसके लिए आपके बहुत सारे मेथड हैं जिस पे हम फोकस करते हैं, डीएस मेथड, एमजी, ठीक है, last digit, last 2 digit, approximation, remainder theorem, इन सब चीज़ों पे फोकस कर सकते हैं आप, ठीक है, कैलकुलेशन के लिए, जिसके लिए काफ़ी सारी वीडियोस अवेलेबल भी हैं यूट्यूब पे मेरी, ठीक है, आप वो भी देख सकते हैं। वैरायटी यानी वैरायटी का मतलब आपको सभी प्रकार की वैरायटी पता होनी चाहिए किसी एक टॉपिक को लेकर। जैसे रेशो है तो रेशो में सारी वैरायटी क्या है, सर्कल है तो सर्कल में सारी वैरायटी क्या है, कोई एक वैरायटी ऐसा ना हो जो आपकी नज़र से बच जाए, ठीक है। और जो न्यू वैरायटी जनरेट होती है, न्यू टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, उस पर स्पेशल फोकस रखना है। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि जैसा आपने आज तक पढ़ा है वैसा एग्जाम में मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। कुछ ना कुछ चेंज एग्जामिनर डेफिनेटली देगा, तो उस चेंज को आप पहले से ही पकड़ के रखेंगे। जैसे आप देखेंगे कई सारी वीडियो मैंने अलजेब्रा वगैरह की और ज्योमेट्री मेंसुरेशन की डाली हुई है यूट्यूब पे, ठीक है, जिसमें आप देखते हैं वो अलग लेवल के क्वेश्चन है, वो आपको किसी बुक में नहीं मिल सकते, क्योंकि वो क्या है, एग्जामिनर की थिंकिंग है कि क्वेश्चन को किस किस तरीके से क्रिएट करना है। तो न्यू टाइप के क्वेश्चन आप चाहे रिसर्च वर्क चाहे उससे प्रेफर कर सकते हैं, या आपको किसी भी XYZ books से या किसी की PDF से कहीं से भी मिलते हैं वो करिए, ठीक है। आगे आते हैं, देखिए कंटेंट में एक डिफिकल्टी लेवल पार्ट एक एडिशन लगाया मैंने। डिफिकल्टी लेवल यानी अब आप एक लेवल पे पहुंच गए हैं, आपका प्री का पेपर क्लियर हो चुका है, ठीक है, प्री का पेपर क्लियर हो चुका है, तो कहीं भी आप पढ़ते हैं या सेल्फ स्टडी भी करते हैं तो कोई पढ़ाएगा तो ये सोच के पढ़ाएगा कि आपने प्री क्लियर कर लिया है, ठीक है, और आप खुद भी पढ़ते हैं तो यही सोच के पढ़िए कि आपने प्री क्लियर कर लिया है, अब आपको आगे की सीढ़ियां तय करनी है, यानी डिफिकल्टी लेवल को आपको बढ़ाना पड़ेगा। डिफिकल्टी लेवल जितना ज़्यादा करके जाएंगे दिमाग की डायरेक्शन उतनी ज़्यादा एक्सपेंड होगी, और जितनी दिमाग की डायरेक्शन एक्सपेंड होगी तो छोटी चीज़ें बहुत आराम से हो जाएंगी। तो डिफिकल्टी लेवल पे स्पेशल काम करना है आपको, ठीक है, आसान क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं करना है। और देखिए वो हैबिट हटाइए नोट्स वोट्स बनाने की। अब मुद्दे की बात करिए, मुद्दे की बात यह है कि आपको नोट्स वोट्स नहीं बनाने हैं, जो एग्जामिनेशन जैसा माहौल होता है वैसे ही माहौल क्रिएट करना है अपने लिए। अगर आप आगे देखते हैं, देखिए कैलकुलेशन के लिए मैंने बताया आप थोड़ा बहुत इन चीज़ों पे काम करिए, काफ़ी हद तक कैलकुलेशन मिनिमाइज हो जाएगा। मैं ये नहीं कहता कि 100% हो जाएगा, 40%, 50%, 60% कुछ हद तक मिनिमाइज हो जाएगा। आगे आप देखते हैं, अब आपको डेली किस हिसाब से पढ़ना है। देखिए एक पार्ट है आपका एडवांस का, एक है अर्थमेटिक का। एडवांस पार्ट ज़्यादा ऐसा होता है जो बच्चों को दिक्कत करता है। अर्थमेटिक पार्ट प्री में थोड़ा कैलकुलेटिव आया, कई बच्चे बताते हैं ऐसा, ठीक है, कई बच्चों का बहुत अच्छा भी गया, वो एग्जाम पेपर देखने के बाद पता लगेगा। तो कैलकुलेटिव पार्ट का ये है कि कैलकुलेटिव पार्ट में आपको थोड़ा बहुत घर से ही काम करके जाना पड़ेगा, जैसे मैं पहले से बोल रहा हूँ, ठीक है। एडवांस पार्ट की बात यह है, अगर एडवांस पार्ट आपका कमजोर है, कोई एक चैप्टर आपने उठाया, स्टार्टिंग से मॉक टेस्ट कोई नहीं बनाएगा। अगर आप सोचते हैं ना कि मॉक टेस्ट बनाने से स्पीड बन जाएगी, उससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, मॉक टेस्ट जब बनाइए जब आपको सारा कंटेंट आता है, सब चीज़ों के साथ अवेयर हैं आप, कैलकुलेशन पे आपने काम कर लिया, कंटेंट पे आपने काम कर लिया, वेराइटी आपने कर ली, डिफिकल्टी लेवल आपने कर लिया, उसके बाद मैदान में उतरिए मॉक टेस्ट बनाने के लिए। तो मेरा मानना ये है कि मैं मॉक टेस्ट स्टार्टिंग में प्रेफर बिल्कुल नहीं करता। मैं मानता हूँ कि अभी 1-1.5 महीना बच्चे को सेल्फ स्टडी करनी चाहिए। सेल्फ स्टडी में क्या करना चाहिए, एडवांस मैथ की अगर बात करें, ठीक है, कोई एक चैप्टर आपने पकड़ लिया, मान लेते हैं ज्योमेट्री, केवल उन चीज़ों पे ध्यान दीजिए जो आपकी कमज़ोर है, यानी ऐसे क्वेश्चन जो आपको लग रहे हैं कि नहीं हो रहे, ठीक है। बुक खोली आपने, क्वेश्चन देखा कि ये क्वेश्चन आता है, आप कर लेंगे, भरोसा है, ठीक है, आगे बढ़िए आगे बढ़िए। जो क्वेश्चन आपको लगता है कि ये क्वेश्चन यार ऐसा है जिसमें दिक्कत हो रही है, तो उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, बस केवल वही क्वेश्चन करना है जो दिक्कत वाला है। अर्थमेटिक में क्या करना है, डेली 15 से 20 मिनट या 25 मिनट कह सकते हैं, एक चैप्टर के लिए निकालिए अर्थमेटिक के, और 4 से 5 चैप्टर कंटिन्यूशन में करिए, पहले 15 दिन या 20 दिन, फिर अगले 15 या 20 दिन। किस हिसाब से करने हैं? एडवांस पार्ट तो इस तरीके से ही करना है कि भाई ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री, मेंसुरेशन लगातार अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप डेली बेसिस पे कर रहे हैं। वो क्वेश्चन जो आपको लगता है कि मेंस लेवल के हैं, ऐसा नहीं कि आप वही क्वेश्चन करने बैठ गए सिमिलरिटी वगैरह के या प्री लेवल के, मेंस लेवल के क्वेश्चन की बात हो रही है यहाँ पर। अर्थमेटिक करते वक्त भी आपको ये ध्यान रखना है कि आप जब अर्थमेटिक करेंगे, मान लेते हैं आप रेशो ही करते हैं, ये क्वेश्चन है आपके सामने, 1 2 3 4 5 6 7 8। आपको देख के पता लग जाएगा कि इस क्वेश्चन का लेवल ऊपर है आपसे या नीचे है। ये ऐसा क्वेश्चन आप पहली बार देख रहे हैं, तो आपको केवल वही क्वेश्चन करना है जो आपको लगे आप पहली बार देख रहे हैं या मुश्किल टाइप का है। सारे क्वेश्चन नहीं करने हैं। तो वही मैंने बोला है 15 20 25 मिनट निकालना है हर एक चैप्टर के लिए। जितने भी अर्थमेटिक के चैप्टर हैं सभी के लिए 15-20 मिनट क्वेश्चन निकालिए, 20 मिनट निकालिए जिसमें आपको क्वेश्चन निकालने हैं। लगभग आप हर चैप्टर के 15 20 15 20 क्वेश्चन नए पाएंगे, ठीक है। केवल उतने उतने ही करने हैं आपको, पुराने क्वेश्चन बिल्कुल नहीं करने, ठीक है। उसके बाद पेपर से 20 दिन पहले आपको डेली 2 मॉक टेस्ट लगाने हैं। मॉक टेस्ट लगाइए, जब लगाइए जब आपके पास अस्त्र शस्त्र सब चीज हो, उसके बाद मैदान में उतरना है। अगर आप अभी से उतर जाएंगे आधा मोटिवेशन आपका वैसे ही डाउन हो जाएगा, ठीक है। आपको लगेगा कि अभी इतना नहीं आता, आप खुद ही गलती कर रहे हैं। पहले आप चीज़ सीख नहीं रहे, पर आपको जल्दबाजी है कि मेरे को मॉक टेस्ट बनाना है क्योंकि आपने सुना उससे स्पीड बनती है। मॉक टेस्ट से कभी स्पीड नहीं बनती, जब आपका कंटेंट ही नहीं है तो मॉक टेस्ट कैसे स्पीड बना देगा। बात को समझिए, ये लॉजिकल बात है। जब मुझे चीज़ आती ही नहीं है तो टेस्ट देने से क्या चीज़ थोड़ी आ जाएगी, मेरे को पहले काम करना पड़ेगा उस चीज़ पे। तो वही मैंने बोला है, पहले आप काम करिए इन चीज़ पे। लास्ट में 20 दिन अगर आप डेली मॉक टेस्ट बनाते हैं, 2 मॉक टेस्ट यानी 40 मॉक टेस्ट जरूरत से बहुत ज़्यादा होते हैं। निकालने वाला 10 मॉक टेस्ट में सिलेक्शन निकाल लेता है। तो मॉक टेस्ट पे नहीं जाना है जब आपने रेंज कवर कर ली सारी। तो जब आपके पास पूरी रेंज है, सारी वैरायटी कर ली, डिफिकल्टी लेवल कर लिया, कैलकुलेशन पे काम कर लिया, तो एग्जाम में पेपर कहीं नहीं जा सकता, आएगा उन्हीं में से जो आपने पढ़ रखा है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से मैथ की स्ट्रेटेजी आपकी ये होनी चाहिए, आपका डेली का शेड्यूल, ठीक है। अब आते हैं अपनी दूसरी बात पे, यानी कि जैसा मैंने आपको बताया कि हम अपना मेंस का ऑनलाइन बैच लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। तो उससे रिलेटेड मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं अब कि उस ऑनलाइन बैच में क्या होगा और क्या स्पेशलिटी रहेगी, क्या क्या फीचर रहेंगे, ठीक है। देखिए इसका नेम जो है वो ये है, लक्ष्य 200 मेंस special batch, ठीक है। 200 में से 200 का ही टारगेट बनाइए और उसी के हिसाब से मेहनत करिए। ऐसा नहीं है टारगेट तो देखिए कोई भी बच्चा 200 बना सकता है, ठीक है। मैं बोल दूं कि 200 का टारगेट बना दीजिए, 200 में से 200 का टारगेट करिए, लिखने में बहुत आसान होता है वो चीज़, पर उसके लिए आपको बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। 200 में से 200 नंबर लाने के लिए आपको काफ़ी सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी, 200 में से 190 लाने के लिए आपको काफ़ी सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी, सब चीज़ें समझ समझ के करनी पड़ेंगी। इसके अंदर क्या फीचर रहेगा देखिए मैं पहले ये बता देता हूँ।
सबसे पहले तो ये आपका ऑनलाइन बैच है, ऑफलाइन नहीं है ये, ठीक है। दूसरी चीज़, ये आपका रिकॉर्डेड बैच रहेगा, लाइव सेशंस होंगे बीच में, ठीक है। लाइव सेशन एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के लिए होंगे जिसमें इंटरेक्शन होगा आपके साथ, ठीक है। और केवल लाइव सेशन के जो क्वेश्चन होंगे उनमें आपको पीडीएफ भी दिया जाएगा, ठीक है। Only in live session question, ठीक है। क्लास के क्वेश्चन की बात नहीं कर रहे, लाइव सेशन के क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, जो हम डिस्कस करेंगे इस तरीके से डिस्कस करेंगे कि भाई यहाँ पहला क्वेश्चन है, बताओ, देखो और इसका आंसर बताओ क्या हो सकता है, ABCD, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये लाइव सेशन रखेंगे, चाहे हम कम रखें या ज़्यादा रखें, पर सेशन इंपॉर्टेंट रहेंगे सभी के लिए। मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे एक्टिव रहिए उस लाइव सेशन के लिए, क्योंकि उसके अंदर आपकी रिस्पॉन्सिव पावर चेक होगी कि आप रिस्पॉन्स किस अच्छी तरीके से कर रहे हैं। आपको स्क्रीन देखना है और आंसर करना है, ठीक है। बाकी बैच आपका ये मैंने बता दिया, ऑनलाइन रहेगा, रिकॉर्डेड रहेगा। डेली आपको लगभग 4 घंटे की क्लास मिलेगी, ठीक है। उसके बाद डेली 4 घंटे की आपकी क्लास हो गई है, ऑनलाइन हो गया, रिकॉर्डेड हो गया। अगला फीचर आ गया वैलिडिटी। वैलिडिटी आपकी 4 मंथ रखी है हमने, ठीक है, क्योंकि इसके लिए हमने फीस भी बहुत नॉमिनल चार्ज किया है, मिनिमम से मिनिमम किया है, बट वो केवल उन बच्चों के लिए है जो मेंस के हैं। फीस जो है इसका आपका 2500 रुपये है और ये सब बच्चों को ध्यान में रख के रखा गया है, ठीक है। कई बच्चे ऐसे हैं जो गांव वगैरह से हैं, दूर से हैं, जो अनेबल हैं पे करने के लिए। मैं मिनिमम से मिनिमम चार्जेस रखे हैं हमने ये 2500, पर ये कब तक है? ये केवल 24 जून तक है। 25 जून से ये 3500 हो जाएगा और उसके बाद इंक्रीज ही करता रहेगा, ठीक है। तो 4 महीने की वैलिडिटी हो गई, फीस आपकी हो गई 2500 रुपये, ठीक है। 24 जून तक है। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा आपका कल से, यानी 19 जून से, ठीक है। एक और चीज़ है, इस बैच की एक स्पेशल फीचर ये भी है कि आपको ये क्लास के तौर पे नहीं पढ़ना है, ठीक है। जैसे कि क्लासेस आप ले चुके हैं बहुत सारी, आप में से बहुत सारे बच्चे बहुत सारी क्लासेस ले चुके हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक कोर्स बनाया गया है। मैं आपको बताऊंगा जब फर्स्ट क्लास होगी आपकी, पहली क्लास होगी आपकी 25 जून को, जो कि लाइव रहेगी, लाइव सेशन रहेगा। जैसे कि मैंने बताया आपको कि क्लास के साथ साथ आपके लाइव सेशन भी रहेंगे। तो पहला लाइव सेशन आपका यही रहेगा 25 जून को, जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि भाई आपने क्लास परचेज तो कर लिया, परचेज करके घर पे रख के नोट्स नहीं बनाने हैं आपको, इसके आपको तरीका बताया जाएगा कि आपको पढ़ना किस तरीके से है। देखिए खाली खरीदने से सिलेक्शन नहीं होगा, उसके लिए काम करना पड़ेगा आपको, और काम किस तरीके से आप करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। स्क्रीन पे देखना है और आंसर करना है, ठीक है। स्क्रीन पे क्या देखना है और कितना देखना है। क्लास की ड्यूरेशन में अगर आपको बता दी है, डेली 4 घंटे की क्लास होगी लगभग। इसके आगे अगर आप देखते हैं 4 घंटे की क्लास हो गई, टोटल जो कोर्स है आपका वो लगभग 320 घंटे के करीब है, लगभग अप्रोक्सीमेट है। देखिए एग्जैक्ट डाटा कभी नहीं निकाला जा सकता, यानी एग्जैक्ट डाटा निकाल के आपको कुछ भी नहीं करना है, 300 घंटे का हो या 320 का, क्वालिटी से मतलब है आपको। उसके बाद आगे देखते हैं, 320 घंटे का कोर्स हो गया लगभग ये। <clears throat> क्वेश्चंस की अगर बात करें तो देखिए लगभग 1800 के करीब क्वेश्चन होंगे एडवांस के, लगभग 1200 के करीब होंगे अर्थमेटिक के। देखिए ऊपर नीचे भी थोड़ा बहुत हो सकता है, ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं है, ठीक है। तो टोटल लगभग आपके 3000 के करीब क्वेश्चन है। अब ऐसा तो नहीं है ना कि 3000 क्वेश्चन आप करेंगे, 320 घंटे आप देखेंगे 4 घंटे के हिसाब से, इस हिसाब से आपको इमेजिन नहीं करना है, बिल्कुल आपको इमेजिन कुछ भी नहीं करना है। मैं आपको बताऊंगा कि कोर्स को पढ़ने का तरीका क्या है। आपको नोट्स वगैरह कुछ भी नहीं बनाने हैं। देखिए नोट्स वगैरह बनाने का जमाना चला गया, जो नोट्स बनाएगा वो जिंदगी भर ही नोट्स बनाता रहेगा। अब आप पेपर में इस तरीके से जाना है कि आपको डायरेक्ट आंसर करना है। डायरेक्ट आंसर का मतलब आप क्लासेस इस हिसाब से अटेंड करिए कि जैसे आप एक एग्जाम में बैठे हैं। इसलिए मैंने ऐसा करा है कि लाइव सेशन अलग से रखा है और रिकॉर्डेड सेशन अलग से रखा है, ठीक है। कुछ एक चीज ऐसी जो आप खुद प्रैक्टिस कर सकें जैसे मॉक टेस्ट में करते हैं, कुछ एक चीज ऐसी जो आप डायरेक्ट प्रैक्टिस कर सकें जैसे आप पेपर में करते हैं। दोनों तरीके की चीज रखिए, खाली पीडीएफ भी नहीं है और खाली रिकॉर्डेड भी नहीं है, दोनों का कॉम्बिनेशन है। यानी एक तरीके से आपको मॉक टेस्ट वाला माहौल भी मिलना चाहिए और आपको लाइव वाला भी माहौल मिलना चाहिए, दोनों चीजों का माहौल आपको मिलेगा, ठीक है। लाइव सेशन जब भी होंगे आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, सब चीज आपके पास इंफॉर्मेशन पूरी पूरी आती रहेगी। आगे आप देखते हैं, अगर इसके बाद अगर मैं देखता हूँ लेवल की अगर बात करें तो लेवल की अगर बात करें तो आप में से जितने बच्चे मेरे को से पढ़ते हैं या मेरे को जानते हैं उन्हें पता होगा मैं क्लास में भी किस लेवल के क्वेश्चन कराता हूँ, और पहले भी जितने ऑनलाइन परचेजर हैं हमारे वो अच्छी तरीके से जानते हैं कि मेरा लेवल क्या रहता है। तो mains level, CAT level, XAT level, MAT level, SET level, यानी इनमें से जितने भी लेवल के आपके क्वेश्चन एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे वो हमें करने होंगे, ठीक है। अगर आप उसके लिए तैयार हैं तो ही आप ये कोर्स करिएगा, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन मिलेंगे, जिससे आपको ये भी लग सकता है कि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आते। पर मेरा मानना ऐसा है कि अगर आप वो लेवल के क्वेश्चन करके जाएंगे तो एग्जामिनेशन में आपका पॉइंट ऑफ व्यू अलग रहेगा, छोटी चीज़ें जल्दी समझ आएंगी। तो इसलिए मैंने ये सारे लेवल के क्वेश्चन उसके अंदर रखे हैं जो आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ऐसा जबरदस्ती का क्वेश्चन नहीं करना कि आपको दिख ही रहा है क्वेश्चन इतना बड़ा है और आंसर दिख रहा है इतना बड़ा है, वो आप पेपर में भी नहीं कर सकते। तो हमेशा वही क्वेश्चन लिया जाएगा जो आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। इसके साथ साथ देखिए न्यू टाइप के क्वेश्चन, ये आपको बहुत सारे मिलेंगे नए टाइप के क्वेश्चन। अब एग्जाम में हम जा रहे हैं, ठीक है, और ये उम्मीद लेके जा रहे हैं कि प्रीवियस ईयर कर लिया है उस हिसाब से पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा, तो उस हिसाब से लक्ष्य 200 नहीं प्राप्त हो सकता। लक्ष्य 200 के लिए आपको एक एक चीज बारीकी से पढ़नी पड़ेगी, यानी कैलकुलेशन वाले पार्ट पे अलग से काम करना पड़ेगा, एक हैबिट बिल्ड करनी पड़ेगी। जैसे कि आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस वगैरह देखी है, उसमें आपने देखा कि सर ने बोला पेन फ्री हैबिट्स, वो लिखना बहुत आसान है, पेन फ्री हैबिट्स, ठीक है, उस पर अमल करना, तो अमल वो जब भी होगा जब आप डेली बेसिस पे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं। मैंने बताया ना पहले आपको कंटेंट पे काम करना पड़ेगा, कंटेंट के अंदर डिफिकल्टी लेवल और वैरायटी दोनों पर, फिर कैलकुलेशन पर, उसके बाद आती है पेन फ्री हैबिट्स। तो जब लाइव सेशन आपके होंगे तो उसमें इस पे ही फोकस रहेगा कि आप देखिए इन चीज़ों को, सीधा सामने नज़र मारिए, ऐसा नहीं है कि सामने देख के आप नोटबुक में लिख रहे हैं। तो स्पेशल टाइप के नए टाइप के क्वेश्चन आपको डेफिनेटली मिलेंगे, जैसे आपने मेरी अलजेब्रा और मेंसुरेशन वगैरह की वीडियो में देखे वो सभी आपको मिलेंगे, ठीक है। साथ के साथ ये भी ध्यान रखना है कि आपको नोट्स नहीं बनाने, केवल उतनी चीज़ों के नोट्स बनाइए जितनी ज़रूरी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप लगातार क्वेश्चन लिखे जा रहे हैं या पीडीएफ कलेक्ट कर रहे हैं और सॉल्यूशन लिखे जा रहे हैं और फिर बाद में रिवाइज कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आपको वो अच्छी तरीके से आती है जो आप किसी को समझा सकें। अगर आप किसी को समझा पा रहे हैं तो ही ये माना जाएगा कि आपको वो चीज़ आती है। तो ऐसे इल्यूजन में बिल्कुल नहीं रहना है, ठीक है। तो इसलिए आपको बोला जा रहा है कि नोट्स आपको बिल्कुल नहीं बनाने हैं। 25 तारीख को फर्स्ट लाइव सेशन होगा, जो भी बच्चे इनरोल्ड होंगे, ठीक है, उनका पहला लाइव सेशन होगा। उन्हें बताया जाएगा कि आगे की ट्रेनिंग मेंस की आपको किस तरीके से करनी है, यानी मेंस के लिए ऐसी क्या बात हो आपके पास जिसमें आपका मेंस में सिलेक्शन हो। एक और चीज कहना चाहूंगा, जो हमारे ऑलरेडी इनरोल्ड बच्चे हैं, ठीक है, जिन्होंने ऑलरेडी ऑनलाइन क्लासेस मेरे से ले रखी है, उन्हें ज़रूरत नहीं है इस कोर्स को खरीदने की, ठीक है, वो ये कोर्स ना खरीदें, क्योंकि देखिए बात को समझिए, मैंने आपको प्री प्लस मेंस लेवल का बोला था, तो मेंस लेवल की चीज़ें आपको ऑलरेडी मैंने करा रखी हैं। इसमें थोड़े बहुत आपके लाइव सेशन वगैरह एक्स्ट्रा होंगे, नए टाइप के थोड़े से क्वेश्चन एक्स्ट्रा होंगे, बाकी कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है, ठीक है। तो आप ये चीज़ मान के चलिए कि आपके पास सब कुछ है, आपको ये खरीदने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसा कि मैंने बोला था कि आपका मेंस लेवल का कोर्स है, तो आपने मेंस लेवल का ऑलरेडी कर चुके हैं वो, ठीक है। और जिन्होंने परचेस नहीं किया उनके लिए है ये, ठीक है। और जो फीस भी हमने रखा है वो नॉमिनल है, 2500 रुपये, जैसे कि मैंने आपको बताया। पर एक चीज़ ध्यान रखिए, ये चालू होगा कल से, यानी 19 जून से 24 जून तक, तो ये 6 डेज हैं, और 25 जून को आपका पहला लाइव सेशन होगा, ठीक है। तो मेंस के लिए मेरा मानना यही है कि मैंने आपको स्ट्रेटेजी भी बता दी और कोर्स से रिलेटेड जितनी भी इंक्वायरी थी वो मैंने आपको दे दी है कि कोर्स में क्या क्या होगा, कितनी वैरायटी के क्वेश्चन होंगे, कितने क्वेश्चन होंगे, कितने घंटे होंगे, वैलिडिटी वगैरह मैंने आपको सब बता दिया है, ठीक है। तो आज के सेशन में हम इतना ही करेंगे, मेरे को ये इन्फॉर्मेशन देनी थी आपको, ठीक है। और कुछ बच्चे ऐसे भी हैं देखिए जो बिना कोचिंग के तैयारी करेंगे, मैं उनसे भी यही कहूँगा कि आप बिना कोचिंग के भी सिलेक्शन ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कोचिंग लेके ही सिलेक्शन लेंगे। जस्ट जो चीज़ आपको बताई गई है वो आप खुद जनरेट करिए, खुद देखिए। यानी जैसे बताया न्यू टाइप के क्वेश्चन है या डिफिकल्टी लेवल है, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन है, आप खुद रिसर्च वर्क करके भी कर सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोर्स खरीदेंगे कहीं ना कहीं से तभी आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो कोर्स बेसिकली उसके लिए है, ठीक है, जिसको लगता है कि भाई हमें ज़रूरत है। अगर आपको ज़रूरत है तो वेल एंड गुड है। कोर्स आपको डेफिनेटली मैं कह रहा हूँ 200% सिलेक्शन ओरिएंटेड मिलेगा, ठीक है। जैसे हमने नाम रखा है लक्ष्य 200, अगर आप में कोर्स पूरा करने की हिम्मत है तो हमारे में 200 नंबर दिलाने की हिम्मत है। आपको केवल कंटेंट पे काम करना है, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही करेंगे, अपना ख्याल रखिए, जय हिंद।